Hi myself Pinki Kumar. मेरे को काफ़ी सारे पेरेंट्स ने एक रिक्वेस्ट की थी, इसलिए मैं वीडियो बना रही हूँ कि मैम हम मुझे लगता है थेरेपी कब तक कराएंगे, कहाँ तक कराएंगे। मतलब छोटे पेरेंट्स हैं, छोटे बच्चों के पेरेंट्स हैं, वो उनकी क्यूरियोसिटी है कि कब तक होती रहेगी ये थेरेपी। बड़े पेरेंट्स हो गए जो काफ़ी सालों से करा रहे हैं, उनको लगता है दी एंड तो हो ही नहीं रहा है थेरेपी का। लगता था कि चार साल करा के हो जाएगा, पाँच साल करा के हो जाएगा, बट अभी भी कंसिस्टेंटली चली जा रही है। तो for me, in my personal opinion, it's completely personal opinion, मैं like I am not expert या I am not something who did a too much assessment या मैंने बहुत सारी एनालिसिस या डेटा एनालिसिस नहीं की है। मैं पर्सनल ओपिनियन के हिसाब से कह रही हूँ। मेरे साथ काफ़ी सारे, लाइक मेरा बेटा तेरह चौदह साल, तेरह साल, थर्टीन प्लस है। मैं दो साल की थी तब हम लोगों ने थेरेपी स्टार्ट की थी, और ऐसा नहीं मैंने की थी, मैं रोहिणी में रहती थी, मेरे साथ मेरे बहुत सारे फ्रेंड सर्कल ने, जो उनके बच्चे दो साल के थे, डेढ़ साल के थे, तीन साल के थे, बहुतों के मैंने जर्नी देखी है तब से लेकर आज तक, और अभी भी मैं उनसे कनेक्टेड हूँ। तो मैं सभी की जर्नी में सबको देखती हूँ, सबसे पूछती रहती हूँ कि क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है। तो देखो, जैसे autism की रेंज है, अगर जो बच्चे, काफ़ी ऐसे बच्चे थे जो कि बॉर्डर लाइन में थे, उन्होंने उन्होंने उनको थेरेपी से बहुत जल्दी इफेक्ट मिला, मतलब बहुत जल्दी वो लोग बोलने लगे, बहुत जल्दी समझने लगे, बहुत सारा उन्होंने रिकवर करवा लिया, ठीक है। वो फिर मेन स्ट्रीम में स्कूल्स में जा रहे हैं। कुछ इश्यूज हैं जो कि पेरेंट्स अपने आप हैंडल करना उनको आ जाता है जब बच्चा ग्रोन अप हो जाता है। तो तो बॉर्डर लाइन के अगर autistic केसेस हैं तो मैं ये कहूँगी कि अभी आप करा रहे हो, ठीक है, कुछ दिनों बाद एज अ पेरेंट आप भी बहुत कुछ लर्न कर लोगे, फिर आपको इतनी कोई आउट आउटसाइड सपोर्ट की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर केस बॉर्डर लाइन का। अगर केस आ, मैंने जो माइल्ड केसेस थे जिनमें कि कुछ सेंसरी इश्यूज थे या कुछ स्पीच के इश्यूज थे या कुछ लैंग्वेज के इश्यूज थे, बट इन ऑन एवरेज बच्चा काफ़ी ज़्यादा इंस्ट्रक्शंस फॉलो करता था, कंप्लाइंट था, हाइपर एक्टिविटी उतनी उस लेवल पे नहीं थी और अंडरस्टैंडिंग ठीक ठाक थी, तो उस केस में के autistic उन माइल्ड केसेस के बच्चों को के पेरेंट्स जनरली मैंने देखे उन बच्चों की लैंग्वेज वगैरह डेवलप हो चुकी हो गई है ठीक ठाक से, तो स्कूल को वो कोप कर पा रहे हैं, चाहे स्पेशल स्कूल या मेन स्ट्रीम स्कूल्स को कोप कर लेते हैं, एन ओ I S से किसी तरीके से पढ़ाई कर पा रहे हैं। और प्लस साइमल्टेनियसली उनके पेरेंट्स को मैं देख रही हूँ जनरली वो लोग फिजिकल एक्सरसाइज, जैसे कोई फिजिकल टीचर रखवा दिया या स्केटिंग में डाल दिया या कोई फिजिकल इंस्ट्रक्टर दो तीन बार आके फिजिकल एक्सरसाइज करवा रहा है, उससे उनका काम चल पा रहा है। अब आता है केस मॉडरेट का, माइल्ड टू मॉडरेट का रेंज। माइल्ड टू मॉडरेट में काफ़ी बच्चे आते हैं, मतलब एक ह्यूज अमाउंट ऑफ autistic बच्चों को मैंने ट्रेट्स जो कि माइल्ड टू मॉडरेट केस में आ रहे हैं, उन केसेस में क्या है रहा है कि लैंग्वेज डेवलप हुई है पर टूटी फूटी सी ही हुई है language develop, hyperactivity control हुई है पर बिहेवियर भी है साथ में, कईयों के बिहेवियर नहीं है बट कुछ और इश्यूज हैं, ठीक है। तो उस केसेस में वो पेरेंट्स ने ऐसे वैसे जैसे लाइक पेरेंट्स भी Therapy center जा रहे हैं तो ऑब्वियसली उन्होंने भी बहुत सारी ओटी के एक्सरसाइजेस या बहुत कुछ सीख लिया है तो वो खुद ही करा रहे हैं, बट बट वो साइमल्टेनियसली वो जैसे मैं, मेरा बच्चा mild to moderate to moderate to कह सकती हूँ, तो अभी भी पर मुझे लगता है कहीं ना कहीं किसी न किसी एरिया में अगर कोई हेल्प मिल जाए तो अच्छा है। जैसे कि खासतौर से जैसे बच्चा बड़ा हो रहा है तो उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो कोई फिजिकली हेल्प कर दे उसके साथ आके, कोई फिजिकल टीचर आके उसके साथ प्ले कर ले, थोड़ा उसको एक्टिविटी करवा ले। अभी भी कहीं ना कहीं उसको लैंग्वेज की करेक्ट लैंग्वेज सेंटेंसेस फॉर्मेशन की में हेल्प चाहिए, एकेडमिक में भी हेल्प चाहिए कहीं ना कहीं। तो अगर आप माइल्ड टू मॉडरेट के केस में हैं तो अगर आप बाहर से हेल्प नहीं नहीं लेना चाहते तो आपको खुद अभी भी बहुत सारा काम करना बाकी है। और अगर आप बाहर से हेल्प लेना चाहते हैं तो आप जैसे वंस वाइल स्पेशल एजुकेशन या twice a week special education या once a week language, once a week OT, as अगर मैं मैं कहूँ तो अभी भी आपको कंटिन्यू रखनी पड़ेगी अगर आपका बच्चा तेरह चौदह साल का हो गया। और लाइफ लॉन्ग आगे जाके भी आपको आपको अपने बच्चे के लिए कुछ ना कुछ सपोर्टिव सिस्टम में रहना ही पड़ेगा। आप ऐसे नहीं कह सकते कि वो इंडिपेंडेंट हो जाएगा हर चीज़ में, आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ माइल्ड सपोर्ट उसको देते रहना पड़ेगा कि माइल्ड टू मॉडरेट में ठीक है आपके एडीएल लाइफ स्किल्स काफ़ी वो सेट हो जाएंगे, बट स्टिल आपको काफ़ी सारे फ्रेमवर्क में आपको बच्चों की हेल्प करनी पड़ेगी, ठीक है। आ, फिर आता है moderate to severe level. Moderate to severe level में जिनके बच्चे हैं तो उनके उनके पेरेंट्स के और ज़्यादा इश्यूज हैं, ठीक है, उनको और ज़्यादा हेल्प और सपोर्ट की थेरेपीज की अभी भी ज़रूरत है और साथ में खुद भी काम करने की ज़रूरत है। और सीवियर लेवल के तो उन बच्चों को और भी ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये नहीं है कि थेरेपी का कोई एज से कोई मतलब नहीं है, एज से कोई कंसर्न नहीं है। थेरेपी का ये बहुत ज़्यादा कंसर्न है कि बच्चे का लेवल ऑफ autism कितना है, वो बॉर्डर लाइन पे, माइल्ड पे, मॉडरेट पे, सीवियर में है, कहाँ पे, और साथ में उसकी कौन सी कोमॉर्बिड कंडीशंस है। कोमॉर्बिड कंडीशंस मीन्स काफ़ी बच्चे हैं जो कि केवल autism था उन्हें सॉल्व हो गया। एडीएचडी मैंने जितना देखा अपने पर्सनल में और अपने बच्चों के साथ भी स्कूल में भी कि दस ग्यारह के बाद एडीएचडी के फैक्टर्स कम हो जाते हैं, पर बिल्कुल कम नहीं होते। अगर बच्चे के साथ बचपन में बहुत ज़्यादा आप पेरेंट ने एक्टिविटीज़ नहीं करवाई होती है तो एडीएचडी सस्टेनेबल रहता है, उनकी कोर स्ट्रेंथ नहीं बन पाती है, उनकी सीटिंग टॉलरेंस, सीटिंग एबिलिटी नहीं डेवलप हो पाती।
तो अगर पेरेंट्स बचपन से बहुत मेहनत करें तो एडीएचडी फैक्टर कम होता है पर ख़त्म नहीं होता जो एडीएचडी होते हैं। बट क्या होता है एडीएचडी दो टाइप के होते हैं, एक तो autism के साथ एडीएचडी थोड़ा सा एम्बेडेड है, वो वाला एडीएचडी कम हो जाता है, जो कि एडीएचडी प्योर और प्योर autistic है, मतलब जिनकी सीटिंग टॉलरेंस है ही नहीं, हाइपर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, लाइक कोर स्ट्रेंथ है ही नहीं, बैठने की स्टेबिलिटी ही नहीं है। कोर स्ट्रेंथ में मैं इसलिए काफ़ी ओटी की वीडियोस देती हूँ क्योंकि कोर स्ट्रेंथ होगी बच्चे की, अपनी स्टेबिलिटी इंटरनल होगी तभी बच्चा बैठेगा। सीटिंग टॉलरेंस, सीटिंग एक्टिविटी में कितनी भी अच्छी करवाऊँ, पर अगर बच्चे की अपनी सेंसरी, अपनी आपने उसकी एक्सरसाइज करवा करा के उसकी कोर स्ट्रेंथ को नहीं स्टेबल किया है, आपका बच्चा नहीं बैठ पाएगा। मैंने अपने स्कूल में बहुत सारे ऐसे बच्चे देखती हूँ कि अगर हम एक्टिविटी अच्छी अच्छी डालते हैं तो फिर भी वो सिटिंग बैठते हैं, बट स्टिल उनकी कोर स्ट्रेंथ, क्योंकि कोर स्ट्रेंथ मीन्स ये बीच का जो पोस्चर है ना, रीढ़ की हड्डी यहाँ से लेकर मतलब शोल्डर से लेकर नीचे तक, वो कोर स्ट्रेंथ है। वो आपको मतलब अगर वो स्ट्रांग है तो आपका बच्चा बैठा रहेगा, वो स्ट्रांग नहीं है, वीक है तो आपका बच्चा ऐसे लीन, ऐसे लीन, ऐसे गिरा, वैसे गिरा पड़ा रहता रहेगा। तो डिपेंड करता है कि आपकी थेरेपी कितनी लंबी चलेगी, कितना आपने बचपन में मेहनत की, कितने बच्चे की अपना autism में का इशू है, दोनों चीज़ पे डिपेंड करता है। अगर पेरेंट्स बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करें और बच्चे का autism उतना नहीं है तो ऑब्वियसली थेरेपी कम होगी। पर जैसे हमारे को खाना खाना ज़िंदगी भर ज़रूरी है, पानी पीना उतनी ज़िंदगी भर ज़रूरी है, उतने ही कई बच्चों के लिए कुछ अमाउंट पे सपोर्ट चाहिए ही चाहिए। तो ये completely child to child depend करते हैं। इसका कोई थ्योरी या कोई थ्योरम नहीं है कि two plus two equal to four. हर बच्चा डिफरेंट है तो उसकी उसकी थ्योरी और उसका थ्योरम अलग चलेगा। तो hope it helps some parents to understand कि we should not compare our child with other child, we should not think कि कब तक चलेगा। Just keep hard working, consistent hard working. बहुत ज़्यादा पैसा भी मतलब बहुत महंगे थेरेपिस्ट है, बहुत ज़्यादा पैसा मत लगाओ। मतलब मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है कि मेरे फ्रेंड सर्कल में थे जो सोचते थे कि हम बड़े बड़े सेंटर में जाके बहुत मैजिक हो जाएगा। ये मैजिक एक धीरे धीरे एफर्ट से होता है, कंसिस्टेंट एफर्ट से होता है, कंसिस्टेंट हार्डवर्क से होता है। ये मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स थे जिन्होंने दिल्ली में बेस्टेस्ट Therapy सेंटर में करवाया, फिर क्योंकि वहाँ के चार्जेस बहुत ज़्यादा थे तो एकदम से है ना कि फ्यूल उतना ही, पेट्रोल आपने जितना डाला है वो जल्दी ख़त्म हो गया, फिर आप आपके पास पैसे ही नहीं बचे। आप कहोगे नो I am, पहले तो अब मैंने एक महीने में इतने एक लाख दो लाख खर्च कर दिए, अब मेरा इतना खर्चा हो गया, अब मैं दस हज़ार भी खर्च करने के लिए तैयार नहीं हूँ। तो कुछ बैलेंस बना के चलो अपने बजट का, कुछ बैलेंस बना के चलो अपने पैसे का, ताकि हम कांस्टेंट बच्चे को हेल्प कर सकें। और सारे बच्चे डिफरेंट होते हैं, किसी दूसरे के बच्चे को देख के अपनी उस कंपटीशन में मत भागो कि उसका बच्चे तो वहाँ पे गया था, तीन क्लासेस ठीक हो गया, आप नहीं जानते उसका autism लेवल क्या था।
आप नहीं जानते उसके इश्यूज क्या था। कई बार कई मदर्स को मैंने देखा वर्बली बहुत ज़्यादा कह रही होती है कि मेरा बेटा तो बिल्कुल ठीक हो गया, बट जब हम प्रैक्टिकली उस बच्चे को देखते हैं तो हम कहते हैं there is a huge difference between mother statements and the child actual presentation. तो अपने बच्चे को देखो बस, अपनी पॉकेट को देखो बस, और अपने बच्चे की हेल्प करो। Share and subscribe my channel and understand autism is a marathon, it's not a like single day journey, और it's not a small moment. Okay, hope, thank you so much, bye bye.